फ्रेंड्स, एक बार फिर से वैकेंसीज यहाँ पे रिलीज़ कर दी गई। सबसे पहले आप लोग हेडिंग पढ़ें, ये जो RECRUITMENT यहाँ पे जो जारी हुआ लिखा है टाटा मेमोरियल सेंटर। तो दोस्तों Tata memorial centre, Homi Bhabha cancer hospital and research centre, इनके थ्रू ये जो है RECRUITMENT एडवर्टीजमेंट यहाँ पे जारी हो चुका है। इसमें दोस्तों अलग-अलग पोस्ट यहाँ पे शामिल की जा रही। इसमें स्टाफ नर्सेस के लिए यहाँ पे वैकेंसी है, साथ ही साथ इसके डेटा एंट्री ऑपरेटर तो क्लरिकल पोस्ट भी इसमें यहाँ पे शामिल कर ली गई। टेक्निकल ऑफिसर की पोस्ट भी इसमें यहाँ पे रहेगी और भी इसमें अन्य पद यहाँ पे रहने वाले हैं। इसमें जो भी कैंडिडेट्स BSc Nursing वाले हैं आप लोग APPLY करें, जो भी GNM डिप्लोमा कैंडिडेट्स हैं आप लोग भी APPLY कर सकते हैं। सिंपल आप लोग ट्वेल्थ क्लास भी पास हैं आप लोग इसमें APPLY कर सकते हैं और ग्रेजुएशन और डिप्लोमा कैंडिडेट्स भी इसमें आवेदन कर पाएंगे। और दोस्तों देखिए इसमें मेल कैंडिडेट भी आवेदन करें, फीमेल कैंडिडेट भी APPLY यहाँ पे कर सकती हैं। और बताना चाहता हूँ ये All india vacancy है, आप किसी भी राज्य से किसी भी स्टेट से ऑल इंडिया कैंडिडेट APPLY कर पाएंगे। इसके लिए जो है आपका इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाने वाला है। तो इंटरव्यू के डेट्स क्या है, इंटरव्यू के टाइमिंग्स क्या है, इंटरव्यू की प्लेस आप लोगों के लिए क्या रहेगी और इंटरव्यू में शामिल होने के लिए अभी आप लोगों को क्या-क्या करना होगा, पूरी जानकारी वीडियो में कवर करेंगे। इस वीडियो को लास्ट तक देखना, आखिर तक देखना, पूरी जानकारी मिल जाएगी। आप चाहें तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं और इसी वीडियो के नीचे जाके सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लीजिए। स्वास्थ्य विभाग की हर वैकेंसी की इन्फॉर्मेशन आगे भी पाते रहें। तो बिल्कुल शुरुआत करते हैं अपने अपडेट को, बढ़ते हैं इन्फॉर्मेशन की ओर। तो देखिए सबसे पहले बताना चाहता हूँ ये प्रोजेक्ट बेस्ड यहाँ पे ये वैकेंसी रहेगी और इसके लिए आप लोग इंटरव्यू में शामिल होंगे। तो सबसे पहले Nursing की वैकेंसी की जानकारी को हम लोग यहाँ पे डिस्कस यहाँ पे कर लेते हैं। तो देखिए सेकंड नंबर की जो पोस्ट है लिखा है नर्स, तो नर्स की पोस्ट के लिए BSc Nursing candidates APPLY करें और जो GNM डिप्लोमा है आप लोग भी APPLY कर सकते हैं। यदि आपके पास GNM का डिप्लोमा है तो एक साल का आपको कार्य अनुभव, वर्किंग एक्सपीरियंस आपको इसमें यहाँ पे चाहिए पड़ेगा। और Nursing काउंसिल में आप लोगों से यहाँ पर रजिस्ट्रेशन भी यहाँ पे मांगा जा रहा है, ये एसेंशियल है, ज़रूरी बोला गया है। और 30 साल तक की एज लिमिट यहाँ पे रखी गई है। 18 से बाईस हज़ार रुपये आपको पर मंथ बेसिस पे सैलरी मिलेगी। और नर्स की ये जो पोस्ट है इसमें 6 पद इसमें यहाँ पे शामिल यहाँ पे कर लिए गए। 6 अप्रैल को आपका इस पोस्ट के लिए इंटरव्यू कंडक्ट कराया जाएगा। इसके बाद बात करते हैं डेटा एंट्री ऑपरेटर, तो जो क्लरिकल पोस्ट है इसमें 9 पद यहाँ इसमें यहाँ पे शामिल कर लिए गए। ट्वेल्थ क्लास पास हो, कंप्यूटर का कोर्स आप लोगों से मांगा जा रहा है, कम से कम ये 3 महीने का आपका ये कोर्स हो और 1 साल का वर्किंग एक्सपीरियंस इसी फील्ड में आपको चाहिए। 30 साल उम्र रखी गई, 12 से पंद्रह हज़ार रुपये आपको यहाँ पे सैलरी मिलेगी और इस पोस्ट के लिए आपको 11 अप्रैल को इंटरव्यू में शामिल होना है। इसके बाद कुछ और भी पोस्ट है अकाउंटेंट जैसी, तो इसमें एक पद है, दस अप्रैल को आपका इंटरव्यू है। B com, M com, M B A एक साल के एक्सपीरियंस के साथ APPLY करें और तीस साल उम्र इसमें आप लोगों के लिए रखी गई। और सत्ताईस मार्च को यहाँ पे दोस्तों डिस्ट्रिक्ट टेक्निकल ऑफिसर, तो ये पोस्ट के लिए इंटरव्यू है। B D S, B M S, M S C nursing, M D, M D S, M P H, ये सभी तरीके के कैंडिडेट्स APPLY करें। एक साल का वर्किंग एक्सपीरियंस इसमें आप लोगों को यहाँ पे चाहिए। फोर्टी फाइव ईयर उम्र इसमें आप लोगों के लिए यहाँ पे रखी गई। तीस से जो है आपकी सैलरी पैंतालीस हज़ार ये वेरी करेगी आपकी सैलरी पर मंथ बेसिस पे। इसमें सोलह पद इसमें आप पे शामिल यहाँ पे कर लिए गए हैं। और साथ ही साथ आपको ये प्रोजेक्ट का नाम आपको ये बता दिया गया। इस प्रोजेक्ट के थ्रू जो है आप लोग अपनी यहाँ पे ज्वाइनिंग लेंगे और जो भी आपकी ज्वाइनिंग है डिस्ट्रिक्ट्स ऑफ बिहार, तो बिहार के ज़िलों में ही, आ, बिहार में जो थर्टी एट अड़तीस जो ज़िले हैं उन्हीं में ही आप लोगों को ज्वाइनिंग आपको यहाँ पे दी जाएगी। कैंसर स्क्रीनिंग प्रोजेक्ट ये आप लोगों के लिए रहेगा, इसके लिए ही आप लोग अपनी ज्वाइनिंग यहाँ पे लेंगे। इसके बाद देखिए आपको इंटरव्यू में शामिल होने के लिए क्या बोला जा रहा है। तो देखिए सबसे पहले आप लोग ऊपर देखें, बिटवीन nine thirty to eleven thirty A M, तो साढ़े नौ बजे से साढ़े ग्यारह बजे के बीच आपका इंटरव्यू के लिए आपको उपस्थित होना है। कहाँ जाना है? श्री होमी नहीं Homi Bhabha cancer hospital and research centre, यहाँ पे इस पते पर मीन्स बिहार मुजफ्फरपुर में आपका जो है यहाँ पे इंटरव्यू लिया जाएगा। ये इंटरव्यू की प्लेस आप लोगों के लिए रहने वाली है। तो इंटरव्यू की डेट्स मैंने आपको बता दी, इंटरव्यू की प्लेस मैंने आपको बता दी, इंटरव्यू के टाइमिंग्स मैंने आपको बता दी। तो डेट, टाइमिंग और प्लेस की इन्फॉर्मेशन आपको यहाँ पे मिल गई। इसमें यहाँ पे लिखा है इंटरव्यू में शामिल होने के लिए सारी जानकारी आपको कैरी करके ले जानी है। आपका रेज्यूमे, आपके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स, एक्सपीरियंस सर्टिफिकेट्स यदि है, और पैन कार्ड, आधार कार्ड एक सेट जो है सेल्फ अटेस्ट करके फोटोकॉपीज़ का, ये डॉक्यूमेंट्स का आपको सब ये कैरी करके आपको ये ले जाना होगा। और इंटरव्यू में शामिल होने से पहले सबसे पहले आप लोगों का वेरिफिकेशन डॉक्यूमेंट का होगा, तभी जो है आपको आगे के प्रोसेस में आगे शामिल यहाँ पे किया जाएगा। नीचे आपको कुछ कॉन्टैक्ट्स यहाँ पे नंबर दे दिए गए हैं, आप चाहें तो ईमेल कर सकते हैं, आप चाहें तो इस मोबाइल नंबर पे जो है अपना डाउट क्लियर कर सकते हैं। तो वैकेंसी की जो भी इन्फॉर्मेशन थी मैंने आपके साथ यहाँ पे कवर की। और Nursing और पैरामेडिकल स्टाफ की हर वैकेंसी की जानकारी के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। वीडियो के नीचे जाएं, सब्सक्राइब के रेड बटन को क्लिक कर लीजिए। Thank you so much.